नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना प्यारा सा YouTube channel online study point में। मैं खुशी मैम और आज की क्लास में हम बात करेंगे bacteria जीवाणु के बारे में। और आपके लिए सबसे स्पेशल बात यह है कि अभी तक आप लोगों की जो क्लासेस चल रही थी जिसमें आप लोग को MCQs या One Liner क्वेश्चंस चलाए जा रहे थे, लेकिन आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे डिटेल्स में bacteria के बारे में। अब आपके हर टॉपिक्स पे जो भी टॉपिक्स पढ़ाया जाएगा आपको उस टॉपिक के बारे में आपको पहले डिटेल्स में बताया जाएगा और उसके बाद आप MCQs खुद से सॉल्व करोगे। आइए हम देखते हैं, क्वेश्चन भी आपको साथ में बताएंगे, लेकिन पहले हम लोग डिटेल्स को जान लेते हैं। इससे आपकी पूरी पूरी अच्छे से प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपका एक एक टॉपिक भी कवर हो जाएगा। आइए क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर रहे हैं bacteria के बारे में। Bacteria को हिंदी में बोलते हैं जीवाणु, और अगर हम जीवाणु की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे माइंड में आता है कि भाई जीवाणु के स्टडी कहाँ करते हैं। तो स्टडी ऑफ bacteria कहाँ करेंगे भाई? बैक्टीरियोलॉजी में। बैक्टीरियोलॉजी के अंतर्गत हम bacteria के बारे में पढ़ते हैं। अब फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी कौन है? जो बैक्टीरियोलॉजी की बात की जा रही है उसके फादर के बारे में पूछा जाए तो एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने इसके बारे में बताया था, मीन्स कि bacteria के बारे में बताया था। एंड अगर बात किया जाए कि bacteria नाम किसने दिया था, नेम ऑफ bacteria किसने दिया था, तो आपको बताना है भाई इसका नामकरण किसने किया है। 1829 में हेरनबर्ग ने इसको 1829 में बताया था कि ये bacteria है, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं इस bacteria के बारे में तो देखिए यहाँ पे कुछ आपके यूजफुल bacteria भी होते हैं, कुछ हार्मफुल bacteria भी होते हैं। तो देखेंगे हम आगे कि यूजफुल bacteria कौन से होते हैं और हार्मफुल bacteria क्या होता है। देखिए अगर bacteria के बारे में बात की जाए तो सबसे पहले bacteria को दांत के खुरचे में देखा गया था और इसे सूक्ष्म जीव बोला गया। एक ऐसा जीव बोला गया जिसे हम अपनी नग्न आंखों से नहीं देख सकते बिना माइक्रोस्कोप की हेल्प लिए। अगर आप माइक्रोस्कोप से दिखते हैं, देखते हो तो आपको bacteria दिखेगा, अन्यथा ये नहीं दिखेगा। तो ये बात सबसे पहले यहाँ पर दांत के खुरचे में वही देखा गया bacteria को। सेकंड पॉइंट आपको बताना है कि देखिए किण्वन पर कार्य किया, ठीक है, bacteria के किण्वन पर कार्य किया किसने किया था? लुइस पाश्चर ने। यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है कि bacteria के किण्वन पर कार्य कौन किया है, तो आपको बताना है कि लुइस पाश्चर ने किया था और उन्होंने बताया था कि सड़ना गलना bacteria द्वारा ही होता है। जैसे कि आपने देखा होगा टमाटर सड़ रहे हैं, कोई वेजिटेबल्स है वो सड़ रही है, ठीक है। तो जो सड़ना गलना बेकार होना वो सारे bacteria के कारण ही होते हैं, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात बताई जा रही है कि bacteria का जो सेल वॉल होता है वो म्यूकोपेप्टाइड से मिलकर भी बना होता है और साथ ही साथ पेप्टो पेप्टिडोग्लाइकन या म्यूकोपेप्टाइड दोनों से मिलकर आपका सेल वॉल बना होता है, ठीक है। अब bacteria को हम परजीवी जंतु मीन्स कि पैरासाइट, मृतोपजीवी जंतु मतलब सैप्रोसाइट और सहजीवी जंतु मतलब सैम्बोटिक जीव भी इसे बोलते हैं। तो जो आपका bacteria होता है वो पैरासाइट भी होगा, ठीक है, और सेप्रोफाइट भी होगा और सिम्बायोटिक भी होगा, याद रखिएगा। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा और भी जान लें तो आपका जो bacteria होता है वो एक कोशिकी होता है, मीन्स कि आपका यूनिसेलुलर होता है, ठीक है, और सर्पीलाकार का होता है, गोलाकार के आकार का भी होता है और माइक्रो का कॉमा आकार का भी होता है, ठीक है। आपका जो bacteria होता है उसके कई शेप होते हैं। तो जहाँ पे मेन मेन मैं आपको बता दूँ तो भाई आपको बताना है कि एक सर्पीला होता है, गोलाकार होता है, कॉमा आकार का होता है, ठीक है। और bacteria की पहचान माइक्रो बैसिलस कोकस ने की थी। अब देखिए यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट बात दिया है कि रॉबर्ट कोच की। अब यहाँ भी भैया रॉबर्ट कोच जी ने क्या बताया, रॉबर्ट कोच ने 1881 में सर्वप्रथम जीवाणु के कृत्रिम संवर्धन मतलब आर्टिफिशियल कल्चर किया, ठीक है। आर्टिफिशियल अगर आपसे पूछा जाए कि bacteria का आर्टिफिशियल कल्चर किसने किया, तो रॉबर्ट कोच ने 1881 में किया था, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि आपके कुछ यूजफुल bacteria भी होते हैं, कुछ हार्मफुल bacteria भी होते हैं। तो भाई यूजफुल bacteria जो होते हैं वो तो आपको पता है, जैसे कि मैं एक दो एग्जांपल आपको दे दूं, दूध को दही में कौन सी bacteria बदलती है आपको बताना है, लैक्टोबैसिलस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम देखो कुछ डिसीज देख रहे हैं जो bacteria से हमारे बॉडी में डिसीज होती है। तो कौन कौन से ऐसे डिसीज है जो bacteria द्वारा होती है, मैं कुछ इंपॉर्टेंट डिसीज आपको कॉमन डिसीज बता रही हूँ, ऐसे तो होती है और भी है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर से हैजा आपका हो गया, टीबी हो गया, कुकुर खांसी हो गया, प्लेग हो गया, टाइफाइड हो गया, टिटनेस हो गया, डिप्थीरिया हो गया, ठीक है। तो ये जितने भी मैंने आपको बताई सारे bacteria से होने वाले डिसीज़ हैं। अगर आपको हैजा है तो, टीबी है तो, प्लेग है तो, टाइफाइड है तब तो कॉमन है, ठीक है, टाइफाइड है तो, तो ये सारे जो बैक जो आपका डिसीज़ है वो किसके द्वारा होते हैं, bacteria के द्वारा होते हैं। अब अगर हम आगे बात करें तो ये bacteria का स्ट्रक्चर आप देख पा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर bacteria के स्ट्रक्चर से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे। देखिए मैंने आपको जितना अभी तक पढ़ाया उसमें से आप मैक्सिमम क्वेश्चंस आप निकाल सकते हो, 15 क्वेश्चंस आप निकाल सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें कि इसके स्ट्रक्चर से मैम क्या क्वेश्चंस आप बना लेंगी, जी हाँ, अगर आपने bacteria का अच्छे से स्ट्रक्चर पढ़ा हुआ है तो ये समझ लीजिए कि आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, आप कहीं से भी नहीं छूटेगा। आइए देखते हैं इसके स्ट्रक्चर में हम क्या बात करने वाले हैं।
देखिए अब आप देख रहे हैं यहाँ पर bacteria, तो सबसे पहले bacteria यूकैरियोटिक सेल है ये या प्रोकैरियोटिक, तो आपको बताना है भाई यहाँ पे साफ साफ दिया है क्या प्रोकैरियोटिक लिखा है, तो हम यहाँ पे बात करेंगे प्रोकैरियोटिक सेल है। Bacteria की अगर हम सबसे पहले कवरिंग की बात करें तो देखिए यहाँ पर देखिए कवरिंग भी है bacteria की, जो आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन, मतलब आउटर मेम्ब्रेन वाला जो देख पा रहे हैं, ठीक है, जिसे आप लोगों ने बोला क्या, यहाँ पे एक चीज को दिखाया गया, देखिएगा जैसे आप लोगों ने सेल पढ़ा तो सेल में आप लोगों ने देखा था कि प्लांट सेल्स होते हैं और एक एनिमल सेल्स होते हैं। तो प्लांट सेल्स में क्या मैंने बताया था कि सेल वॉल सेल मेम्ब्रेन दोनों प्रेजेंट होते हैं, है ना। और आपके एनिमल सेल्स में जो होता है वो केवल सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होते हैं, वॉल एब्सेंट होते हैं। लेकिन जब bacteria की हम बात कर रहे हैं तो bacteria में आप देख पा रहे हो कि जो आपकी येलो वाली लाइन है, ठीक है, वो सेल वॉल का कार्य करती है, मतलब ये सेल वॉल है। अब मैंने आपको बताया कि सेल वॉल किसका बना होता है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हो कि आपका एक सेल वॉल तो चलो कंप्लीट हो गया, फिर उसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका सबसे जो कवरिंग है उसे हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन किससे बना होता है तो आपको बताना है लिपोप्रोटीन से, ठीक है। याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि bacteria का प्लाज्मा मेम्ब्रेन किससे बना होता है तो लिपोप्रोटीन का बना होता है। और अगर पूछेगा आपसे कि सेल वॉल किससे मिलकर बना होता है, और याद रखिएगा देखिए डायग्राम को ध्यान से देखिएगा, किसको सेल वॉल कहते हैं, किसको सेल आपका सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। और अगर आपसे पूछा कि सेल वॉल किससे बना होता है तो आपको पता है क्या आप बताओगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखो एक दिया हुआ है साइटोप्लाज्म, ठीक है। और साइटोप्लाज्म का डिस्कवर्ड किया था किसने भाई, जल्दी से आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। देखिए साइटोप्लाज्म और प्रोटोप्लाज्म दो टर्म है। प्रोटोप्लाज्म की अगर बात करें तो पुरकिंजे नामक एक वैज्ञानिक थे, पुरकिंजे नामक वैज्ञानिक ने प्रोटोप्लाज्म की खोज की थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे साइटोप्लाज्म दिया है, ये लिक्विड फ्लूइड है जो आपके जो आपके bacteria के अंदर कुछ इस तरीके से फील्ड है, भरा हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दिया है राइबोसोम। राइबोसोम की अगर बात करें तो bacteria के अंदर राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जो प्रोटीन को फॉर्मेशन मतलब प्रोटीन का निर्माण करने का कार्य करते हैं। और राइबोसोम की अगर बात यहाँ पे की जाए तो राइबोसोम का डिस्कवर्ड पैलाडे नामक वैज्ञानिक ने किया था, ठीक है। अब ribosome, there are two types of ribosome, seventy S और एटी एस। उसके बाद यहाँ पे आता है आपका क्या भाई, प्लाज्मिड, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या आता है भाई, प्लाज्मिड आता है। अब देखिए यहाँ पर उसके बाद अगर हम बात करते हैं प्लाज्मिड की तो ये एक्स्ट्रा क्रोमोसोम या प्लाज्मिड डीएनए का ही पार्ट होता है, ठीक है। या तो जैसे कि आपके प्लाज्मिड होता है, आपने क्रोमोसोम का नाम सुना है, ठीक है। अगर हम क्रोमोसोम की बात करते हैं तो गुणसूत्र हिंदी में बोलते हैं, और क्रोमोसोम के डिस्कवर्ड वाल्डेयर नामक वैज्ञानिक ने किया था। तो प्लास्टिड एक्स्ट्रा क्रोमोसोम या इसे प्लास्टिड डीएनए का ही एक डी प्लास्टिड डीएनए का ही एक पार्ट है, ठीक है। और डीएनए का कुछ सेगमेंट्स होते हैं जो डीएनए से अलग हो जाते हैं लेकिन डीएनए की तरह कार्य करते हैं, तो इसी को हम प्लास्टिड कहते हैं, या हम कह सकते हैं कि स्मॉल प्लास्टिड या स्मॉल डीएनए, ठीक है। तो हम इसे स्मॉल डीएनए के नाम से भी जान सकते हैं प्लाज्मिड को, ठीक है। उसके बाद आपका आता है ये पिल्ली। पिल्ली क्या होता है भाई? तो जो कांटेदार संरचना बनी हुई है आपके bacteria में, तो ये पिल्ली होता है जो प्रोटीन से बना होता है, ठीक है। जो भाई किससे बना होता है? प्रोटीन से बना होता है। उसके बाद आपका आता है क्या? फ्लैजेला। अगर हम फ्लैजेला की बात करें तो फ्लैजेला का काम क्या होता है ये आप लोग मुझे बताओ, अगर आपको किसी को भी पता है इसके बारे में तो फ्लैजेला का क्या कार्य होता है, ठीक है। तो ये भाई देखिए क्या काम करती है, ये आपका प्रोटीन बनाने में हेल्प करती है। ये मोटाइल ऑर्गन होते हैं और आपका फ्लैजेला जो होता है, ठीक है, वो आपका क्या करती है भाई, प्रोटीन बनाने में हेल्प करती है। अब यहाँ पे लिखा है न्यूक्लियोइड। न्यूक्लियोइड का मतलब यहाँ पे क्या दिया है, आपके bacteria के अंदर राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, तो राइबोसोम साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, आपने देखा दो तीन चीजें, लेकिन यहाँ पे न्यूक्लियोइड लिखा हुआ है, मतलब कि आपका न्यूक्लियोइड का मतलब होता है जिसमें क्या नहीं होते भाई, जल्दी से बताओ, जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होते। न्यूक्लियोइड को हम लोग जीनोस्प्यो जीनोफोर भी कहते हैं, ठीक है, न्यूक्लियोइड को जीनोफोर भी कहेंगे। अगर आपके bacteria के अंदर जीनोफोर दिया है, जीनोफोर से आपको कोई भी क्वेश्चन आता है तो आपको याद रखना है कि bacteria से आता है, ठीक है, मतलब bacteria से ही संबंधित है। तो न्यूक्लियोइड को आप लोग जीनोफोर कहते हो, ठीक है। और इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होते हैं, मतलब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होते हैं, इसीलिए ये क्या होते हैं, न्यूक्लियोइड होते हैं। और डीएनए नेक्ड होते हैं, इसमें डीएनए भी प्रेजेंट नहीं होता, और जब डीएनए प्रेजेंट नहीं होता तो इसमें हिस्टोन प्रोटीन भी प्रेजेंट नहीं होगा, क्योंकि आपके हिस्टोन प्रोटीन कहाँ पे होते हैं, डीएनए में होते हैं। जब डीएनए नहीं तो हिस्टोन प्रोटीन भी आपकी एब्सेंट होती है, ठीक है। तो मैंने आपका ये bacteria का बताया आपको। यहाँ से अगर आपका कोई भी क्वेश्चन आता है तो आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, बिल्कुल आपको बता देना है। आइए हम लोग अपने क्वेश्चन की ओर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका क्या है और आप सभी को देखना है कि आप कितने क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हो। उसके अलावा भी आपको और भी हम आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे, आप उसको सॉल्व करिएगा, फिर बताइएगा कि मैम आपने क्वेश्चन जो बताया, जो समझाया, सारे क्वेश्चन इसमें कवर हो गए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, प्रोकैरियोटिक किंगडम मुनेरा, मुनेरा के सूक्ष्म जीव कौन है? तो आपका सही आंसर है इसमें bacteria, ठीक है। और bacteria का डिस्कवर किसने किया था ये सभी बच्चों को पता है, जल्दी से कमेंट करके बता दो। रॉबर्ट कोच को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार मिला? तो आपका सही आंसर है 1905 में, ठीक है, 1905 में इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला। द्रव का एक बूंद में कितने जीवाणु समा सकते हैं? भाई यहाँ पे आप अंदाजा लगा सकते हो कि अगर आपके bacteria माइक्रोस्कोपिक हैं तो एक बूंद में फाइव करोड़, फाइव करोड़ जीवाणु समा सकते हैं। जीवाणु प्रायः किस विधि द्वारा जनन करता है? तो आपको बताना अलैंगिक द्विखंडन, ठीक है, द्विविखंडन।
रंग के आधार पर जीवाणु किस रंग के होते हैं? तो आपको बताना है भाई हरे और बैंगनी कलर के ज़्यादातर होते हैं। क्वेश्चन नंबर हम नेक्स्ट पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, bacteria की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो आपको बताना है ए बी लीवेनहॉक, मीन्स कि एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने bacteria के बारे में बताया था। शलाकार जीवाणु रॉड से bacteria को क्या कहा जाता है? तो आपका सही आंसर है ऑप्शन, क्या ऑप्शन बताओगे? नो, बैसिलस है। मतलब बैसिलस जो होते हैं वो शलाकार bacteria होते हैं, रॉड से bacteria होते हैं। जैसे कि आपको पता होना चाहिए bacteria मैंने आपको बताया कि कॉमन उमा संरचना होती है, गोलाकार, सर्पिलाकार होते हैं, तो सबका अलग अलग नेम होता है। तो वैसे ही यहाँ पे रॉड से bacteria का नाम होता है बैसिलस। रोगजनक जीवाणु क्या निस्सरित करते हैं? आपको बताना है प्रतिजन। जीवाणु की वृद्धि किसके द्वारा मापी जाती है? तो आपको बताना है स्पेक्ट स्पेक्ट्रोफोटोमीटर के द्वारा आपके bacteria की वृद्धि मापी जाती है। कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है? तो आपको बताना है राइजोबियम है। आइए क्वेश्चन नंबर हम लोग सिक्सटीन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है आपका, छड़ाकार जीवाणु कहलाते हैं। देखिए अब देखिए यहाँ पे आपने देखा था कि रॉड सेप की बात की थी, लेकिन छड़ाकार जीवाणु जो होते हैं वो भी क्या होते हैं भाई? आपको बताना है क्या? बैसिलस, ठीक है, ठीक है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है जीवाणु कोशिका में क्या नहीं होता? तो अगर क्या नहीं की बात की जाए तो भाई सबसे पहला आपको लगा देना माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया आपके bacteria में एब्सेंट होता है। और अगर हम माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें जिसका डिस्कवर्ड सबसे पहले कोलिकर नामक वैज्ञानिक ने किया था, ठीक है। bacteria अगर आपसे पूछा जाए कि bacteria को, bacteria में जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है नहीं होता है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया जो नहीं होता है तो माइटोकॉन्ड्रिया का, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया कितने मेम्ब्रेन होते हैं, मीन्स कि आपके माइटोकॉन्ड्रिया में कौन-कौन से मेम्ब्रेन पाए जाते हैं, तो आपको बताना है आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन पाए जाते हैं, ठीक है। आउटर मतलब आपका जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो डबल मेम्ब्रेन संरचना होती है, क्लोरोप्लास्ट है डबल संरचना होती है, ठीक है, डबल मेम्ब्रेन संरचना होती है। तो कुछ आपके ऐसे भी आपके कोशिकांग होते हैं जिसमें डबल मेम्ब्रेन होती है, जैसे कि आपका क्लोरोप्लास्ट हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, ठीक है, ये सारे क्या है डबल मेम्ब्रेन है। अगर सिंगल की बात करें तो आपका राइबोसोम हो गया, है ना। चलो क्वेश्चन नंबर हम नेक्स्ट पे आते हैं। यहाँ पे लिखा है कोशिका भित्ति, राइबोसोम, ये राइबोसोम है, प्लाज्मा झिल्ली, ये सब प्रेजेंट होते हैं, ओनली आपका माइटोकॉन्ड्रिया यहाँ पे एब्सेंट होता है। रोगजनक जीवाणु स्रावित करते हैं क्या? एंटीजन। जीवाणु जनित बीमारी पाई जाती है पौधों में, जानवरों में और मनुष्यों में, तीनों में आपके भैया जीवाणु जो जीवाणु जनित बीमारी पाई जाती है। कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है? तो आपको बताना है राइजोबियम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन है आपका न्यूमोनिया एक जीवाणु जनित रोग है जो किस प्रकार के जीवाणु द्वारा फैलाया जाता है? तो आपको बताना है कोकाई द्वारा। जीवाणु ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जैविक पदार्थ का अपघटन किस प्र, किस प्रक्रिया द्वारा करते हैं? तो आपका आंसर है किण्वन द्वारा। माइक्रोबैक्टीरिया लेप्री क्या है? तो आपको बताना है बैसिलस। कौन सा सूक्ष्म जीव दूध जमाने में काम आता है? बच्चे बच्चे को पता है इसका आंसर, बस लगा दो लैक्टोबैसिलस, ठीक है। और सबसे छोटा सेल किसमें पाया जाता है? तो आपको बता दें कि पूरे यूनिवर्स में अगर आपसे पूछा जाए कि लार्जेस्ट सेल कौन सा है तो आपको बताना है ऑस्ट्रिच, ठीक है, ऑस्ट्रिच। ह्यूमन बॉडी में पूछा जाए तो नर्वस, ठीक है, नर्वस सेल्स होता है, मीन्स कि आपका क्या, जल्दी से बताओ, न्यूरॉन्स, है ना। या आप लोग बोलते हो क्या मैम एक और होता है जो आपके रिप्रोडक्शंस होते हैं, मतलब कि जो आपका, ठीक है, मतलब आपका वो जो लार्जेस्ट होता है, ठीक है, वो रिप्रोडक्शन वाले होते हैं। तो रिप्रोडक्शन वाली में अगर पूछा जाए तो शुक्राणु, अगर पूरी यूनिवर्स में पूछा जाए तो ऑस्ट्रिच, और पूरे ह्यूमन बॉडी में पूछा जाए तो आपको क्या बताना है, नर्वस, ठीक है, मतलब कि आपका न्यूरॉन्स। अब लेकिन यहाँ पे पूछा गया सबसे छोटा, पूरी यूनिवर्स में छोटा आपका क्या है, माइकोप्लाज्मा। यहाँ क्वेश्चन गलत लिखा है, ये राइजोबियम लिखा है भाई, गलत है, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पे माइकोप्लाज्मा होना चाहिए। सबसे छोटा सेल किसमें पाया जाता है, माइकोप्लाज्मा में पाया जाता है, ठीक है। जब अगर यहाँ पे देखिए माइकोप्लाज्मा में पाया जाता है, अब यहाँ से अगर आपसे पूछा जाए कि ह्यूमन बॉडी का सबसे छोटा सेल, ठीक है, ह्यूमन बॉडी में कौन सा होता है, तो आप बताओगे आरबीसीज, ठीक है, या फिर ग्रैनुअल सेल्स भी होता है, लेकिन आपके बुक में, आपके गूगल्स में आपके आरबीसी ही देंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर देखिए पॉइंट पॉइंट का फर्क है, फाइव पॉइंट का यहाँ पर डिफरेंस है दोनों में। मेरे हिसाब से तो आपका ग्रैनुअल्स होना चाहिए, लेकिन आप अगर नेट पे सर्च करते हो, गूगल पे करते हो, बुक में देखते हो, तो शायद आपको एट्टी परसेंट चांसेस है कि आरबीसीज दे, ठीक है, तो आपको आरबीसीज ही लगाना है। तो आपको मैंने bacteria से कुछ क्वेश्चंस बताए जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। कैसी लगी आपको हमारी क्लासेस, आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और ऐसे ही आपकी क्लासेस आगे के लिए चलेगी डेली विथ कंटिन्यू। आइए चलिए नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे मिलते हैं।